सीबीएसई के दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट पर एक बार फिर से बड़ी अपडेट सामने आई है। वहीं अंक वेटेज को लेकर भी छात्रों की चिंता बढ़ती जा रही है। इससे पहले सीबीएसई ने स्पष्ट किया है कि वह समय के नियंत्रण तक ही परिणाम की घोषणा करेगा। बता दें कि सीबीएसई दसवीं और बारहवीं के परीक्षा के परिणाम जुलाई के अंत तक जारी कर सकता है। वहीं अब अंक वेटेज पर बड़ी अपडेट सामने आई है। सीबीएसई के पीआरओ ने इसकी पुष्टि की और कहा कि बोर्ड जुलाई के अंतिम सप्ताह में कक्षा दसवीं और बारहवीं के परिणामों का खुलासा करने की तैयारी कर रहा है। इस पर दसवीं और बारहवीं कक्षा के परिणामों की कोई सटीक तारीख का खुलासा नहीं किया गया है। सीबीएसई के दसवीं सीबीएसई के 10 जुलाई के बाद आने वाले नतीजों की अटकलों पर अधिकारियों ने कोई टिप्पणी नहीं की है। अब बोर्ड के एक, एक करीबी सूत्र ने भी कहा है कि मूल्यांकन अभी पूरा हो रहा है और वेटेज का फैसला अभी नहीं हुआ है। अभी तक सीबीएसई ने प्रत्येक शब्द के महत्व के बारे में कोई जानकारी नहीं दी है। इसीलिए यह संभव है कि सीबीएसई विद्यार्थियों के अनुरोधों पर ध्यान दे। फिलहाल इस पर कुछ भी सत्यापित नहीं किया गया है। माना जा रहा कि सीबीएसई पचास पचास, सत्तर तीस और तीस सत्तर में से सबसे अच्छे का उपयोग कर सकता है। इस साल दो टर्म में परीक्षा आयोजित हुई थी, जिसमें टर्म एक परीक्षा नंबर और दिसंबर के महीने में एमसीक्यू प्रारूप का आयोजित की गई थी। वहीं स्कूलों को टर्म वन के परिणाम भेजकर छात्रों को ग्रेड वितरित किए। इस वर्ष की संयुक्त मार्कशीट अब बोर्ड द्वारा सार्वजनिक की जाएगी। बोर्ड ने पहले ही पुष्टि कर दी है कि छात्रों को एक एकल अंक पत्र प्राप्त होगा, जिसमें टर्म वन और टू में उनका प्रदर्शन शामिल होगा। बोर्ड ने अभी तक यह निर्दिष्ट नहीं किया है कि प्रत्येक शब्द का कितना वेटेज होगा। कई छात्रों ने पिछले वर्ष से कोरोना समस्या और बोर्ड परीक्षा में अचानक बदलाव के रिजल्ट वेटेज भार प्रणाली के बारे में अपनी चिंता व्यक्त की है। टर्म वन और टर्म टू परीक्षाओं का भार क्रमशः तीस और सत्तर प्रतिशत के रूप में निर्दिष्ट किया गया था। बोर्ड ने हालांकि बाद के नोटिस में इस गलतफहमी को स्पष्ट किया था। हालांकि तब से कक्षा दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों ने उसी के संबंध में अपनी चिंता व्यक्त की है। इसके अतिरिक्त वे पिछले कुछ दिनों में hashtag best of other terms subject wise को ट्रेंड करके दोनों टर्म में सर्वश्रेष्ठ स्कोर का चयन करने के लिए अनुरोध कर रहे हैं।